मास्टर जी एक सवाल पूछे हाँ पूछो हाती को फ्रीज में कैसे रखेंगे अरे बेवकूफ हाती फ्रीज में नहीं आ सकता मास्टर जी फ्रीज बहुत बड़ा है ठीक है पहले फ्रीज खोलेंगे और हाती को अंदर डाल देंगे एक और एक और सवाल पूछो मास्टर जी हाँ हाँ पूछो गदे को फ्रीज में कैसे रखेंगे पहले फ्रीज खोलेंगे और गदे को भी उसमें रख देंगे गलत जवाब पहले हाथी को बाहर करेंगे फिर गदे को फ्रीज में रखेंगे एक और से वल पूछो मस्टर जी एक और हाँ हाँ क्या बचा है वो भी पूछ लो बंदर के जन्दिन की पार्टी में सभी जन्वर और चीफचन दुआ है लेकिन एक जन्वन नहीं आया वो कौन से जन्वर है सेर नहीं आया होगा क्योंकि वो आता तो सभी को खा जाता फिर गला जवाब गदा पाटी में नहीं आया क्योंकि गदे को थो हमने फ्रीज में बंद कर दिया था एक और सवाल पूछू मस्टर जी यह वाला लास्ट रहेगा बस एक और फिके बोल हरामजादे रास्ता में एक नदी है जिसमें एक खतरनाक मगरमच रहता है और उस नदी के उपर आने जाने के फूल भी नहीं है आप नदी कैसे पार करोगे मैं नाव लेकर नदी पार करूँगा फिर गलत जवाब तो तुम बताओ कैसे मस्टर जी इतनी जल्दी नाव कहां से मिलेगी तब तक तो आप नदी तैर कर भी पार कर लोगे मगरमच से तिरा बाब बचाएगा मस्टर जी आपकी एतनी फट्टी क्यों है आपको तो पता है सभी जीव जानवर बंदर की पार्टी में गए हुए है तो मगरमच नदी में कैसे आएगा आज तो तु गया बेटे पहले ये बता कल स्कूल क्यों नहीं आए मस्टर जी गल्फरेंड से मिलने गया था किस लिए येस सेर मैंने पूछा किस लिए लिए सेर बहुत लिए मज़ा आगया कसम से बहुत मज़ा आगया अरे जंगली जानुवर पड़ाई वड़ाई भी करता है हाँ सेर करता हूँ मैं पड़ाई करता हूँ रुग्या इस स्लो कार्थ बता कर्मन्य वदी का रास्ते मा फले सुकदाचन जल्दी बता इस कार्थ या पता है पता है मुझे पता है Is karto मुझे पता है तो बता जल्दी राधी का सायद रास्ते में फल बेचने का काम कर रही है यही है Is karto अरे मूरक जड़बुद्धी यह Iskart नहीं है जल्द कोई और सवाल पुछता हू O Is karto मेरी बच्चे पैदा और जूको हुआ है सबी का जन्वान झीक का ना हराम खोर निकल जा है मेरा मेरी क्लास रूम से बच्चो क्लास में लड़ाई जगड़ा बिल्कुल नहीं करनी चाहिए हाँ मस्टर जी आपने एकदम ठीक कहा बिल्कुल नहीं करनी चाहिए हाँ ये समाज़दार बच्चा लगता है मुझे हाँ तो बेटा बताओ तो क्लास्रूमें लड़ाई जगड़ा क्यों नहीं करनी चाहिए जी सर क्योंकि पता नहीं एक्जाम में कब किसके पीछे बैठना पड़ जाए बैठ हराम खोर बच्चो बताओ 1869 में क्या हुआ था सर गांदी जी का जन हुआ था बिल्कुल सही बैठो नीचे अब कालू तुम बताओ 1872 में क्या हुआ था सर इस साल गांदी जी तीन साल के हो गए थे मैं बैठो क्या सर तुम बैठो ना तुम मरो कहीं जाकर अच्छा बच्चो बताओ अकबर कौन था सर मैं बताओ सर मैं बताओ मुझे आता है हाँ बताओ सर अकबर गिय था क्या क्या तुम पागल हो गए हो बताओ ऐसा क्यूं लगता है तुमें सर हम सबने सुना है लैला मजनू, हीर रांचा, सोनी मेहिवाल, रोमियो जुलिएट इन सब में सब लड़का और लड़की थे लेकिन बस केवल अकबर और बीरबल थे जिसमें दोनों ही लड़का है सर वो कौन सा पंची है जो सबसे तेज उड़ता है सर हाथी नालाएक हाथी उड़ता है बता तिरा बाप क्या करता है सर दाउत के गैंग में सूटर है साब बास बेटे मैं तो तिरे साथ मजाग कर रहा था सब लिख लो बच्चो हाथी सबसे तेज दूरता है अच्छा कालू A.B.C सुनाओ हाँ सर सुनाते हैं A.B.C और सुनाओ हाँ सर और सब बढ़िया है आप सुनाओ अच्छा कालू A.B.C